जब से वेस्टइंडीज के अगेंस्ट Team India की ओडीआई और टेस्ट टीम का ऐलान हुआ है, तब से खिलाड़ियों को लेकर अलग ही बवाल मचा हुआ है, क्योंकि कुछ डिजर्विंग प्लेयर्स को Team India में जगह नहीं दी गई है। इसी कड़ी में फॉर्मर क्रिकेटर इंडिया के sunil gavaskar bcci पर भड़क पड़े हैं। sarfaraz khan का सिलेक्शन नहीं होना sunil gavaskar को बहुत ज़्यादा खटक रहा है। आपको बता दें कि sunil gavaskar का ये मानना है कि अगर ipl के बेसिस पर ही आपको टेस्ट टीम में खिलाड़ियों का चयन करना है तो खिलाड़ियों को रणजी ट्रॉफी खेलना बंद कर देना चाहिए। चलिए आपको बताते हैं इस वीडियो में कि sunil gavaskar ने sarfaraz khan को लेकर और bcci और मैनेजमेंट को लेकर क्या कुछ कहा। sarfaraz khan ने पिछले तीन सीजन में सौ की औसत से रन बनाए हैं। टीम में चुने जाने के लिए उसे क्या करना होगा? हो सकता है कि वो प्लेइंग इलेवन में शामिल न हो पाए, लेकिन आप उसे टीम में तो चुने। सरफराज को बताया जाना चाहिए कि उसके प्रदर्शन पर ध्यान दिया जा रहा है, अन्यथा रणजी ट्रॉफी खेलना बंद कर दे। साफ-साफ कह दे कि इसका कोई फायदा नहीं है। आप सिर्फ ipl खेलते हैं और सोचते हैं कि आप रेड बॉल क्रिकेट के लिए भी काफ़ी अच्छे हैं। sunil gavaskar का भड़कना जायज़ भी है, क्योंकि अगर देखा जाए तो यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ का सिलेक्शन हो गया है टेस्ट टीम में, जिनका एवरेज है वो sarfaraz khan से काफ़ी कम है। sarfaraz khan ने बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किया है, दो साल से, पिछले दो साल से रणजी ट्रॉफी में बहुत अच्छा प्रदर्शन करते आ रहे हैं। अगर sarfaraz khan के रणजी ट्रॉफी करियर की बात करें तो फर्स्ट क्लास क्रिकेट सैंतीस खेले हैं मैचेस। फर्स्ट क्लास क्रिकेट में sarfaraz khan ने रन तीन हज़ार पाँच सौ पाँच बनाए हैं, तेरह सेंचुरीज हैं, नौ हाफ सेंचुरी है, हाईएस्ट स्कोर इसका तीन सौ एक का है। लगभग sarfaraz khan की अस्सी की औसत है। इतने अच्छे परफॉर्मेंस के बाद भी अगर खिलाड़ी Team India में जगह नहीं बना पाता है या उसे Team India में जगह नहीं दी जाती है तो ये काफ़ी bcci को क्रिटिसाइज़ करने वाली बात है, टीम मैनेजमेंट और रोहित शर्मा को क्रिटिसाइज़ करने वाली बात है, क्योंकि अगर sarfaraz khan की परफॉर्मेंस से नज़र डाली जाए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस है उनकी। आपका इस पूरे मुद्दे पे क्या कहना है? आप क्या चाहते थे कि sarfaraz khan को जगह मिले टेस्ट टीम में या फिर ना मिले? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।